हेलो स्टूडेंट्स वेलकम टू आए एक्जाम भी सो स्टूडेंट्स हमने इस्पेशली जितने भी आगे नेक्स्ट एक्जाम है उनके लिए क्वांट की सीरी स्टार्ट किया कोशन की जिसमें हम लोग आपको बताएंगे कुछ ऐसे टफ कंसेप जो बच्चों को मुश्किल लगते हैं और उनको बेसिक के साथ कराया जा रहा है इन वीडियो के अंदर सो हमने पिछली वीडियो में मिक्शर का एक टाइप किया था तो इस वीडियो में भी हम मिक्शर का ही एक और टाइप कर रहे हैं सो लेट सी दा कुश्चन ए मिल्कमें पेज रूपीस 10 पर लीटर तो जो मिल्कमें है वो 10 पर लीटर का मिल्क लेके आता है रईट एड़ पेज़ द लोना के इन डोनों और रहे हैं सेल करते हैं वो 11 पर लीटर जबकि उसकी कास्ट क्या थी मिल्क की 10 पर लीटर आड़ उसकू तो जब वो 11 रुपी का बेचता है, तब उसको फाइदा होता है, गेन होता है, कितना 37.5%, इतना उसको गेन होता है, ठीक है, so अब आपको बताना है, find the ratio in which he adds water in the milk, ये आपको बताना है, ठीक है student, तो यहाँ पर आप simply allegation लगाएंगे, देखें, आपको cost पता है milk की, आपको water की cost पता है zero, तो आप क्या करिए, आप net mixture की cost निकाल लेजिए, 11 में बेचा जा रहा है और इतना profit हो रहा है, ये selling price है, हमें CP पता है, milk का water का, हम mixture का भी CP निकाल लेते हैं, तो ऐसा करने से क्या होगा, हम allegation लगाएंगे, allegation लगाने के लिए जो terms है, वो सारी same होनी चाहिए दो जगा पे CP हो और एक जगा पे SP हो ऐसा नहीं चलेगा, या तो आप सब को CP में convert करें, या फिर आप सब को SP में convert करें, तो आएए देखते हैं, हम इसको CP में convert करके कैसे कर सकते हैं, finally, जो mixture हम बेच रहे हैं, वो हम कितने का बेच रहे हैं student, 11 rupees per liter का, जिसमें हमें जो gain हो रहा है, वो रहा है 37.5% का, तो यहां से हम CP निकाल सकते हैं student, जो gain है वो 37.5 है, इसको हम short में 3 by 8 भी बोलते हैं, आपको पता होगा, ये percentage बहुत important है, आप इसको ऐसे भी याद रख सक साड़े 12% शायद आपको याद होगा कि 1 by 8 होता है fraction में, तो ये उसका 3 times है, 37.5% कितना हो जाएगा 3 by 8, तो अब हम CP निकालते हैं, CP कैसे निकाला जाता है आपको पता होगा, CP निकालने के लिए SP को divide किया जाता है, 100 प्लस जितना भी profit percent हो, यानि कि 37.5% तो इतने percent से हम divide क करते हैं, अभी मैंने आपको बताया था कि जो 37.5% होता है, वो 3 by 8 होता है, तो 100% 1 fraction हो गया, और 37.5 जो होता है, वो 3 by 8 हो गया, 100% आपका 1 हो गया, और 37.5 3 by 8 हो गया, तो इसको solve कर लिया, तो ये हो गया, SP अपॉन 11 by 8, यानि कि 8 by 11 of SP, और SP हमें कोशन में 11 दिया हुआ है कोशन में 11 SP दिया हुआ, तो 11 cancel हो गया, मतला, finally हमने इतने का बेचा और इतना profit हो रहा, तो हमें CP निकालना पड़ेगा, तो कोशन में देखिए, milk का जो CP है, वो कितना है, student, 10 रुपे का है, और water का जो CP है, water free का होता है, उसकी cost हमेशा 0 मानते है, तो milk की cost 10 रुपे थी, water क cost 0 है, और हमें finally इसको कितने का बेचना है, student, हमें 11 का बेचना था, इतना profit होना चाहिए था, तो यहां से हमारा cost price कितना आ गया, कितने का हमने उसको finally हमारी cost पड़ रही है, 8 रुपे, तो अब देखिए, सब चीज CP में change हो गई है, अब हम यहां allegation लगाएंगे, आपको प 8 ratio 2 में mix किया गया, milk and water को, यह उनकी quantity का ratio आ जाएगा, या फिर 4 ratio 1 आ गया, so question में यह पुछा है, in what ratio water to be mixed with milk, तो यह milk and water का ratio है, आप से उल्टा पुछा है, water और milk का, तो इसका उल्टा कर दीजिये, यानि कि answer आ जाएगा, आपके पास 1 ratio 4, so यह आपका final answer आ जाएगा, so I hope आपको यह question समझ में आया होगा student, कि हम 10 रुपे की चीज मिला रहे हैं, पानी के साथ, तो इसकी cost 10 है, इसकी cost 0 है, finally हमें कितने का बेचना पढ़ रहा है, वो पता है, SP पता है, लेकिन देखिए, यह दोनों CP हैं, तो हमें net जो price लेना होता है, allegation में, वो same लेना होता है तो आपकी मर्जी है, या तो सबको CP में रखी है, या SP में, तो मैंने सबको CP में रखा है, अब मैं आपको यह question ऐसे भी करवाता हूँ, कि अगर यह question SP सेम रख के करते हैं, मतलब हम सबका SP लेते हैं, तो यह question कैसे होता, तो देखिए हमारी जो milk की cost थी, वो 10 रुपे थी, ठीक है, और water की cost है 0, ठीक है, तो अब हमें पता है कि finally जो हमें profit होना चाहिए, वो 37.5 होना चाहिए, जो की 3 by 8 होता है, तो हम करते हैं क्या, कि हम इसके अंदर इसका 37.5 जो है वो add कर देते हैं, तो हमें उसका SP मिल जाए 7.5% profit चाहिए, तो वो 3 by 8 हो जाएगा, मतलब ये solve करके कितना आ गया, 10 plus 30 by 8 हो गया, तो ये हमारा finally जो है, निकल के आया, 80 plus 30 कितना हो गया, 110 by 8, इसको हम 2 पे और काड़ देते हैं, यनि कि ये हो जाएगा हमारा 55 by 4, तो milk की cost हमारी आ गई, 55 by 4, और water की cost हमारी 0 है, sorry, ये milk का selling price आ गया है, 55 by 4, और water को 0 की चीज में अगर हम उसका कुछ percent आड़ भी कर देंगे, तो वो 0 ही रहेगा, क्योंकि 0 का कितने percent भी निकाले, 0 ही आएगा, so आड़ करके 0 ही रहेगा इसका selling price, और finally हमारा जो mixture है, उसका selling price हमें पता 11, तो इसको हम solve कर लेते हैं, अब allocation लगा क्योंकि हर चीज हमने selling price में convert कर ली है, और mixture का to selling price हमें पता ही है, 11 था, तो इधर का gap जो है, वो 11 आगया, और उधर वाला gap जो आएगा, वो कितना आएगा, वो आजाएगा 55 by 4 minus 11, तो अगर आप इसको solve कर लेंगे, कितना हो जाएगा ये, 11 by 4, और अब इसको और cancel कर लेते 11 ratio 11 by 4 को cross multiply करेंगे, तो ये हो जाएगा 44 ratio 11, यानि कि 4 ratio 1, तो देखिए, वही answer आगया, milk and water का ratio 4 ratio 1 है, लेकिन हमें water और milk का ratio चाहिए था, इसलिए इसका answer जो आएगा, वो 1 ratio 4 आएगा, तो आपकी वर्जी है, CP सब का लिखना चाहते हैं, तो वो लिखिए, या सब का SP निकालना है, same question है, बस मैंने यहां पर price change कर दिया है, कि एक milk की जो cost है, वो 6.4 रूपीज पर लिटर है, उसमें पानी add होता है, और mixture को जो बेचा जाता है, वो 8 रूपीज का sell किया जाता है, 8 रूपीज पर लिटर, और उसमें भी gain होता है, 37.5% का इतना gain होता है, so आपक को निकालना है, finally, तो milk का cost हमें पता है, water का cost zero है, यह जो 8 रूपीज है, यह हमारा net mixture का selling price है, अब दिखिए, दो तो CP दिया हो और एक SP दिया हो है, allegation लगाने के लिए, आपको, या तो सब को CP में convert करना पड़ेगा, या SP में convert करना पड़ेगा, तो आप इसका answer comment में लिख सारे के सारे जो mock test हैं, वो बिल्कुल free of cost available है, सारे exams जो आप चल रहे हैं, उनके लिए आप mock test practice कर सकते हैं, plus we have online course, इन सब exams के लिए, तो ये भी आप इनका demo जो है, वो हमारी website पर जाके check कर सकते हैं, thank you so much guys, thanks for watching, और उस question का answer comment में जरूर लिखेगा, वीडियो को like, share और comment कर सब्सक्राइब करें, और बेल आइकन जो है वो जरूर दबाए ताकि आपको सारी वीडियो जो है timely मिलती रहे, thank you